जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel U P R T O U Prayagraj में स्वागत है। साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि यदि आपका जो है Assignment आ चुका है UPRTU की ऑफिशियल वेबसाइट पर तो ठीक है, और यदि आपका assignment paper U P R T O की ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आया साथियों तो आपको क्या करना होगा, किस प्रकार से आप अपना Assignment paper प्राप्त करेंगे और Assignment में जो आपके क्वेश्चन है उसके आंसर साथियों आप किस प्रकार से लिखेंगे, ये आपको कहाँ पर इसकी पीडीएफ फाइल आपको कहाँ पर मिल सकती है, और भी इसका जो Assignment जमा करने का जो लास्ट डेट है उससे रिलेटेड अभी कोई भी अपडेट साथियों UPRTU prayagraj यूनिवर्सिटी द्वारा नहीं जारी किया गया है। बाकी आप 31 मार्च तक क्या कर सकते हैं, 31 मार्च तक आप अपना Assignment लिखकर जमा कर सकते हैं साथियों, क्योंकि जब आपका मई जून में आपका एग्जाम होने वाला, क्या होने वाला, मई जून में आपका साथियों एग्जाम होने वाला है, तो आप मई जून के पहले अपना Assignment लिखकर जरूर जमा करें, क्योंकि UPRTU prayagraj यूनिवर्सिटी में आपकी खास तौर पर एक नोटिस जारी किया गया था और इस नोटिस में आपको बताया गया था कि यदि आप अपना Assignment लिखकर नहीं जमा करते हैं तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, और यदि साथियों अपना एडमिट कार्ड ही नहीं डाउनलोड कर पाएंगे तो अपना एग्जाम कैसे देंगे। इसलिए आप जो अपना Assignment लिखकर अपने एग्जाम से पहले अपना Assignment लिखकर अपने एच डी सेंटर पर ज़रूर जमा कर दें, ठीक है। तो जनरली साथियों आपको करना क्या होगा, आप सबसे पहले UPRTU की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कीजिए और जिस प्रकार इसका होम पेज आपके सामने ओपन होकर आता है तो यहाँ देखिए ऊपर आपको एक एग्जामिनेशन का ऑप्शन लिखना हुआ मिलता है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको तीसरे नंबर पे Assignment paper का ऑप्शन लिखा हुआ मिलेगा। उसके बाद आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यह आपके सामने कुछ इस प्रकार से देखिए ओपन होकर आएगा। उसके बाद यहाँ पर जो आपको पहले नंबर पर दिया गया है 2023-24 का Assignment paper और इसके सामने यहाँ पे क्लिक here का ऑप्शन लिखा हुआ है, सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर देना है और इस पर आप जैसे क्लिक करते हैं यह आपके सामने देखिए कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आता है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आप अपने एच डी सेंटर द्वारा जो है अपने सब्जेक्ट का सब्जेक्ट कोड होता है, क्या होता है, हर एक सब्जेक्ट का एक अलग सब्जेक्ट कोड होता है, उस सब्जेक्ट कोड के माध्यम से साथियों आप अपना Assignment paper यहाँ से क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप अपने एच डी सेंटर द्वारा जो है अपना सब्जेक्ट का सब्जेक्ट कोड जरूर प्राप्त कर लें, ठीक है। उस सब्जेक्ट कोड के जरिए आप यहाँ से आके जैसे मान लीजिए यहाँ पे देखिए आप आएंगे, यहाँ पे आपको एम ए एंशिएंट हिस्ट्री का देखिए यहाँ पे आपको दिया गया है, एम ए जी एम सी का दिया गया है, एम एड का दिया गया है, यहाँ M A English first semester का दिया गया है, यानी कि M A English first second third fourth fifth और सिक्स सेमेस्टर का यहाँ पे आपको दिया गया है। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं एम ए जियोग्राफी का यहाँ पे आपको दिया गया है, कितना एम ए जियोग्राफी का यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आपको एम ए जियोग्राफी जो सेकंड ईयर है उसका दिया, एम ए हिंदी का दिया गया है फर्स्ट सेमेस्टर का। यहाँ देखिए आपको M A Hindi second semester का दिया गया, एम ए हिंदी यहाँ देखिए फोर्थ सेमेस्टर का दिया गया है। इसी प्रकार से हर एक सेमेस्टर यहाँ देखिए एम ए हिंदी जो आपका सेकेंड ईयर है उसका देखिए Assignment paper दिया गया। यहाँ पे एम ए जो आपका हिस्ट्री सब्जेक्ट है उसका देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का दिया गया, यहाँ पे थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर का दिया गया, एम ए हिस्ट्री थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर का आपको Assignment paper दिया गया है। तो इसी प्रकार से हर एक सब्जेक्ट के सब्जेक्ट कोड के जरिए आप यहाँ से आके आप जो है अपना Assignment paper डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए Assignment paper जब आप यहाँ पे अपना डाउनलोड करेंगे साथियों ठीक है, जो अपना Assignment Paper यहाँ से देखिए डाउनलोड करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने पीडीएफ में यहाँ डाउनलोड होकर आएगा। और यहाँ पे देखिए आपको ऊपर लिखा हुआ मिल जाए द्वितीय सेमेस्टर, ये आपका द्वितीय सेमेस्टर का Assignment Paper है। यहाँ पे आपको दो हज़ार तेईस चौबीस लिखा हुआ मिलेगा, यहाँ पे आपको विषय में लिखा हुआ मिलेगा, यहाँ पे आपको जो कोड होता है सब्जेक्ट कोड आपको लिखा हुआ मिलेगा। और यहाँ देखिए जो ये आपका टोटल जो क्वेश्चन होता है, यानी ये जो आपका Assignment Paper होता है, एक पेपर जो आपका होता है यह तीस नंबर का होता है। कितने नंबर का होता है साथियों? एक पेपर आपका तीस नंबर का होता है। और इसमें किस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं ये भी आप देख लीजिए। सबसे पहले आपका सेक्शन ए होता है और सेक्शन ए में जो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं, जिनके उत्तर आपको आठ सौ से लेकर एक हज़ार शब्दों में लिखने होते हैं। टोटल तीन ही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है सेक्शन ए में आपका जो आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होता है। जैसे यहाँ पे आपका तीन क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद आपका जाता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में जो आपके क्वेश्चन होते हैं साथियों वो देखिए आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं, यानी लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं। इनके उत्तर आपको केवल दो सौ से तीन सौ शब्दों में लिखने होते हैं और सभी प्रश्नों को आपको लिखना होता है, सभी प्रश्न आपके अनिवार्य होते हैं। और जो इसकी Assignment कॉपी होती है, क्या होती है, जो Assignment कॉपी होती है साथियों, Assignment कॉपी आपको एच डी सेंटर द्वारा दिया जाता है। और यदि आपको एच डी सेंटर द्वारा आपको Assignment कॉपी नहीं दिया जाता है तो आपको बताएंगे कि आप जो ए थ्री साइज़ का या फिर ए फोर साइज़ का कॉपी लेकर उसमें आप अपना Assignment कॉपी क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी यहाँ पे पेपर आपको दिया गया, हर एक पेपर में क्या होता है, एक पेपर में आपका जो ये आप, जो आपका Assignment का एक पेपर होता है वह तीस नंबर का होता है। और इसमें आपके दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक आपका सेक्शन ए होता है, एक आपका सेक्शन बी। सेक्शन ए में जो आपके क्वेश्चन होते हैं वो आपके लघुत्तरीय प्रश्न होते हैं। सेक्शन ए में जो आपके होते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे गए हैं, यानी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, जिनके उत्तर आपको आठ सौ से एक हज़ार शब्दों में लिखने होते हैं। सेक्शन बी में आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिनके उत्तर आपको दो सौ से लेकर तीन सौ शब्दों में लिखने होते हैं, ठीक है। और इसके अलावा भी यदि आपको कोई डाउट कोई क्वेश्चन और भी रहेगा साथियों तो आप जो है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी साथियों इसका जो आंसर आपको लिखना होता है, आप गूगल की मदद लेकर भी इसका जो है ऐसा आंसर लिख सकते हैं। यदि आपको, यदि आपके पास बुक आई है, बुक आपको नहीं मिली है, तो आप क्या करेंगे, आप UPRTOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर यहाँ से एक आपको एस एल एम करके एक मिलेगा, यानी सेल्फ लर्निंग मटेरियल करके मिलेगा ऑप्शन। यहाँ से अपना जो है उस पेपर का सेल्फ लर्निंग मटेरियल डाउनलोड करके वहाँ से भी आप क्या कर सकते हैं, Assignment का आंसर, अपने Assignment क्वेश्चन का आंसर वहाँ से भी आप लिख सकते हैं। वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वहाँ पे उसकी पीडीएफ फाइल, यहाँ पे जो एक बुक होती है, बुक की पूरी पीडीएफ फाइल क्या होती है वहाँ पे अपलोड होती है, ठीक है। बुक की पूरी पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पे मिल जाएगी एस एल एम में, यानी सेल्फ लर्निंग मटेरियल में आपको किसी भी बुक का आप प्राप्त करना चाहते हैं, चाहे एम ए हिंदी का, एम ए जियोग्राफी का, या फिर ट्रिपल एस सी यानी सिंगल सब्जेक्ट संस्कृत का, वहाँ पे आपको उसकी पीडीएफ फाइल पूरी मिल जाती है। दो सौ से लेकर आपको पाँच सौ पेज में, आठ सौ पेज में पूरी पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी। तो उसको डाउनलोड करके आप वहाँ से भी क्या कर सकते हैं, अपने Assignment, जो आपका Assignment होगा क्वेश्चन, उसका आंसर आप वहाँ से भी देखकर लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी आप ऑनलाइन भी उसका आंसर लिख सकते हैं। और यदि आपको पोस्ट ऑफिस और आपको बुक मिल चुकी है तो और भी अच्छी बात है, आप बुक से अपना देखकर अपने Assignment को क्या कर सकते हैं, कंप्लीट करके अपने एच डी सेंटर को क्या कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही साथियों, नमस्कार, जय हिंद।